Hello guys, nursing offbeat में आप सबका स्वागत है। आज हम जो है medical surgical nursing के एमसीक्यू जो कि important हैं और पूछे जा सकते हैं वो सारे NORCET twenty twenty one के लिए वो सब हम आज डिस्कस करेंगे। और ये ऑलमोस्ट ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो criticalcare से रिलेटेड हैं, तो आप इसे एक बार अच्छे से सुन लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में आप चैनल को विजिट करें, उसमें प्लेलिस्ट बनी हुई है नॉर्सेट के लिए, फंडामेंटल मेंटल हेल्थ और भी बहुत सारे MCQ इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी जो हैं उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है। आप उसे विजिट करें और आप ज़्यादा से ज़्यादा उसका फ़ायदा उठाएं और आपके जो फ्रेंड्स होंगे उनको भी शेयर करें ताकि वो भी चैनल को सब्सक्राइब करें और उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। So let's we start with question number one. So यहाँ पे पहला क्वेश्चन ये है, the nurse count an adult's apical heart beat जो है वो काउंट कर रही है और एक सौ दस पर मिनट मिल रही है। The nurse describe this as option A asystole, B bigeminy, C tachycardia and D bradycardia. So guys यहाँ पे जो है वो एसिस्टोल हो नहीं सकता क्योंकि एब्सेंट ऑफ हार्ट बीट रहेगी तो एसिस्टोल होगा। बाइजेमिनी पल्स जो है वो अलग होती हैं, दो रेगुलर बीट मिलेगी, इसके बाद थोड़ा सा अपन को ब्रेक मिलेगा, फिर दो मिलेगी, ऐसे मिलेगा। और ब्रेडिकार्डिया हो नहीं सकता तो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। सो, यहाँ पे तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि एसिस्टोल के बारे में, ब्रेडिकार्डिया, सबके बारे में अलग अलग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसका सही आंसर सी हो जाएगा। एसिस्टोल, बाइजेमिनी और ब्रेडिकार्डिया क्या आपको बता दिया है। सो, यहाँ बाइजेमिनी क्या होता है वो मैं बता रहा हूँ। A heart beat marked by two beats close together with a pause following each pair of beats. So इसको अपन बोलते हैं बाइजेमिनी। मैंने आगे भी बता दिया, दो बीट्स आएगी, इसके बाद में ब्रेक्स आएगा, फिर से दो दो बीट्स आएगी। आप ईसीजी हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप इसकी ईसीजी देख लेना, अच्छे से समझ जाओगे। सो ये है वो उसका ईसीजी है, दो बीट्स आएगी, इसके बाद में आपको पल्स नहीं मिलेगी, फिर से दो बीट्स आएगी, जोड़े में आएगी। सो नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन देखेंगे। So a client has an elevated A S T, A S T means S G O T, twenty-four hours से बढ़ा हुआ है, following chest pain and shortness of breath. So this suggestive of the following: a gallbladder stone, B uh, liver disease, C myocardial infarction और D skeletal muscle injury. So यहाँ पे जो आंसर राइट जाएगा वो हो जाएगा मायोकार्डियल इंफार्क्शन, क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर्स से चेस्ट पेन और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो रही है और एस जी ओ टी भी इनिशियली बढ़ता है। सो, ये जो मैं बता रहा हूँ वो है S G O T level, जो कि eighteen to twenty four hours में जो है वो पीक लेवल पे पहुंच जाता है। सो, ये ग्राफ है, आप इसको देख सकते हो कि मतलब eighteen to twenty four hour पे पीक लेवल पे होता है और बाद में नॉर्मल होता है वो फोर टू फाइव डेज में। ये भी पूछ सकता है कि नॉर्मलाइज कब होगा, तो वो फोर टू फाइव डेज में नॉर्मल हो जाता है और eight six to eight hours में पीक स्टार्ट होता है। सो, ये जो है वो है जैसे लिवर डिजीज़ हो गया, जॉइंडिस हो गया, हेपेटाइटिस हो गया, तो उसमें क्या होता है पीक लेवल पे एस जी ओ टी रहता है लेकिन सेवन टू ट्वेल्व डेज में जाता है पीक लेवल पे और नॉर्मलाइज होता है थ्री टू फोर वीक्स में। तो ये ग्राफ भी आप एक बार देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड देखेंगे, an adult has a coagulation time of twenty minutes, the nurse observe the client for which of the following. So client को किस लिए ऑब्जर्व करेगी Nurse, मॉनिटर क्या करना है? A blood clot, B ecchymotic areas, C jaundice and D infection. So right answer है वो इकाइमोटिक एरिया होगा। ये सो ट्वेंटी ज़्यादा होता है तो ब्लड क्लॉट होगा नहीं, जॉइंडिस, इन्फेक्शन, ये सारे गलत आंसर हो जाएंगे और बी इकाइमोटिक एरिया राइट हो जाएगा। ये जो है एक पिक्चर डाला है जो कि डिस्क्राइब कर रहा है, ये इसलिए लिया गया है क्योंकि तीनों चीज़ आप समझ सको। सो परपरा जो है वो ऐसे दिखता है, पेटिचिए डॉट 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 करके दिखता है, और इकाइमोटिक एरिया है वो कि जो कि लास्ट जो थर्ड वन दिख रहा है वो है इकाइमोसिस। सो आप क्लियरली डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। अगर आपको एग्जाम में कोई आ, ऐसा इमेज दे देता है कि ये क्या है तो आप उसको वो कर सकते हो कि परपरा कौन सा होता है, पेटिचिए कौन सा होता है और इकाइमोसिस कैसा होता है। तो ये ऐसा जो है वो दिखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a prothrombin time test should be performed regularly on person who are taking which medication? Option A heparin, B warfarin, C phenobarbital and D digoxin. So prothrombin time और A P T T और P T जो किया जाता है वो हिपेरिन और वारफेरिन के लिए किया जाता है, लेकिन वारफेरिन के लिए जो है वो P T किया जाता है और हिपेरिन के लिए जो है वो A P T T किया जाता है। सो, यहाँ पे हिपेरिन जो है उसको टिक नहीं करना है और बी वारफेरिन जो है उसको टिक करना है। ये ओरली देने वाला ड्रग है और O P D basis patient को जो है वो दिया जाता है। तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम चेक करेंगे वारफेरिन के लिए, ऑप्शन जो बी है सही हो जाएगा। अभी आगे मैंने एक जो है वो टेबल ली है तो उसमें मैं आपको बताऊंगा और कुछ डिटेल। सो आप यहाँ देख सकते हो ये मैकेनिज्म वारफेरिन और हिपेरिन दोनों का अलग अलग है। मैकेनिज्म मतलब ये जो इनहिबिट करता है विटामिन के एपोक्साइड रिडक्शन को वारफेरिन, और हिपेरिन करता है प्रोटीनेज एटी थ्री को जो है वो, जैसे कि factor two seven nine ten जो है वो उस पर एक्ट करता है, और फैक्टर टेन ए और सेकेंड ए पे काम करता है हिपेरिन। और पाथवे जो है वो एक्सट्रिंसिक होता है वारफेरिन का और इंट्रिंसिक होता है हिपेरिन का। सो मॉनिटरिंग के लिए यहाँ पे दिया गया है, जो वारफेरिन है उसके लिए अपन को पीटी और आईएनआर रेशियो करना पड़ता है और हिपेरिन जो है उसके लिए पीटीटी करना पड़ता है। और दोनों के रूट भी दिए गए हैं, एक का ओरल है और हिपेरिन जो है वो सबक्यूट दिया जाता है। ये प्लासेंटा जो क्रॉस करता है। वारफेरिन जो है वो प्लासेंटा क्रॉस करके जाता है और हिपेरिन जो है वो नहीं करता है। फिफ्थ क्वेश्चन है, which prothrombin time value would be considered normal for a client who is receiving warfarin. मतलब वारफेरिन का दूसरा नाम भी है कोमोडिन, और ये जो है वो कौन सी वैल्यू जो है वो वारफेरिन एक पर्सन ले रहा है उसके लिए नॉर्मल होगी। तो option A twelve second, option B twenty second, option C sixty second, option D ninety eight second. So ninety eight second बहुत ज़्यादा हो जाता है। ऑप्शन ए जो है वो नॉर्मल लेवल है। ऑप्शन बी जो वारफेरिन लेते हैं उनका ट्वेंटी रखना होता है, तो ट्वेंटी अगर आता है तो नॉर्मल है, तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। ऑप्शन बी को आपको सही करना है। सो गाइज ये जो है वो नॉर्मल लेवल्स हैं। पीटी है ten to twelve second, P T T है थर्टी टू फोर्टी फाइव और I N R one is to two ratio होता है। आप अच्छे से देख लेना। मैं आगे क्वेश्चन के लिए और बढ़ता हूँ। So an adult who is receiving heparin asked the nurse why it cannot be given by respond by heparin that heparin is parentally uh, given because means क्यों उसको पेरेंटली मुंह से क्यों नहीं दिया जा सकता, इंजेक्शन ही क्यों देते हैं, ऐसा पूछ रहा है पेशेंट। तो Nurse उसे क्या बोलेगी? So it is destroyed by gastric secretion, A है, बी है it irritate gastric mucosa, C है it irritate the intestinal lining and D है therapeutic level can be achieved more. So guys यहाँ पे जो राइट आंसर जाएगा वो बी बी जाएगा, क्योंकि सॉरी ऑप्शन ए जाएगा क्योंकि ये डिस्ट्रॉय हो जाता है गैस्ट्रिक म्यूकोसा से। सो ये तो ये सारे ड्रग्स हैं जी I T जो और एच सी एल जो हैं उसकी वजह से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। एग्जाम्पल जो बेंजाइल पेनिसिलिन होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है एच सी एल से, इंसुलिन है वो प्रोटियोलाइटिक एंजाइम से डिस्ट्रक्ट हो जाता है, और यहाँ एस्पिरिन भी है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, इसलिए उसको आ, लेकिन एंट्रिक कोटेड एस्पिरिन दे सकते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन है, the nurse is preparing a client for cardiac catheterization, which action would the nurse expect to take. Nurse एक कार्डियक कैथेटराइजेशन करवाना है पेशेंट का, उसके लिए प्रिपेयर कर रही है, तो Nurse को क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले administer a radio isotope as ordered, ये ओटी में होगा। A, B give the client a cleansing enema, C locate and mark peripheral pulse and D encourage high fluid intake before the test. So यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है C, locate and mark peripheral pulse. So nurse क्या करेगी, जो पेरिफेरल पल्स जहाँ से कैथेटराइजेशन होना है उसका, उसको आइडेंटिफाई करेगी और उस एरिया जो है उसको स्किन मार्कर से मार्किंग कर देगी।
सो, ये जो है वो Nurse जो है वो लोकेट कर रही है पेरिफेरल पल्स। ये यूजुअली एक डॉपलर होता है, पोर्टेबल डॉपलर मशीन होता है, पेन टाइप का होता है और इजीली जो है वो जो अपन को साउंड देता है जिससे अपन पता कर सकते हैं मैक्सिमम जो पोर्टेबल सॉरी पेरिफेरल जो आर्टरी का जो पल्सेशन है वो मैक्सिमम कहाँ पे है, उसको हम मार्क करके रख देंगे। यूजुअली दोनों हाथ में रेडियल और जो होती है उसमें अपन मार्क करके रखते हैं। ये मैंने एग्जांपल के लिए दिखाया ताकि आपको ये मशीन जो है डॉपलर पोर्टेबल डॉपलर उसका पता चल सके। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, when a client return from undergoing a cardiac catheterization the most essential for the nurse to, मतलब कार्डियक कैथेटराइजेशन होने के बाद में रिटर्न आया पेशेंट तो उसके बाद में Nurse को क्या करना है। A check peripheral pulse, B maintain N P O, C applying heat to insertion site, D start range of motion exercise. तो यहाँ पे क्या करना है, पेरिफेरल पल्स हमको है वो चेक करनी है, तो ए ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। सो, आप ए जब टिक करेंगे तो वो सही आंसर हो जाएगा। तो पेरिफेरल पल्स जो है वो चेक करनी है। अब पेरिफेरल पल्स जो है वो चेक करने का सही तरीका ये है, थ्री फिंगर्स से चेक करते हैं और ये जो इमेज दिया है वो इसलिए दिया गया है, ये प्रॉक्सिमल, मिडल और डिस्टल फिंगर आपको इस तरीके से रखनी है और फिर जो है पेरिफेरल पल्स जो है वो चेक करना है। एक चीज़ ऐसा है, ऐसा इमेज देगा तो और पूछेगा कौन सा टेस्ट कर रहे हैं, तो दोनों साइड अगर प्रेस किया होगा तो आप एलन टेस्ट करते हैं और वो ए बी जी प्रिक करने से पहले करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। The nurse is teaching an adult who has angina about taking nitroglycerin. The nurse tell him he will know the nitroglycerin is effective when, means option A है experience tingling under the tongue, B है पल्स रेट इंक्रीजेस, सी है chest pain subside, his pain subside, and D है his activity tolerance increase. So option C जो है वो राइट हो जाएगा, पेन सबसाइड हो जाता है मतलब नाइट्रोग्लिसरीन जो है वर्क कर रहा है। सो, ये इफेक्ट है। ड्यूरेशन ऑफ एक्शन जो होता है वो twenty to thirty centimetre thirty minutes होता है। रिलैक्स करता है ब्लड वेसल की वाल्व को और जनरलाइज्ड वैसोडाइलेटर ड्रग है। तो ये आप ध्यान रखना, अगर एन टी जी के बारे में पूछे, नाइट्रोग्लिसरीन के बारे में पूछे तो वो पूरी बॉडी के वेसल्स जो हैं वो डायलेट कर देता है और उसकी वजह से ये पोस्चरल हाइपो हाइपोटेंशन जो होता है उसके चांसेस बढ़ जाते हैं, तो वो भी पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। An adult client is admitted with the diagnosis of left sided congestive heart failure. Means left side heart failure हुआ है तो which assessment finding would most likely to be present, मतलब कौन सी फाइंडिंग्स आपको मिलेगी उसमें। सो ऑप्शन ए है distended neck vein, option B है डिस्निया, ऑप्शन सी है हिपेटोमेगाली, ऑप्शन डी है पिटिंग एडिमा। सो मैं आपको बता दूं ए सी एंड डी जो है वो राइट साइडेड हार्ट फेलियर के जो है सिम्टम्स हैं अगर आपको पूछे तो, और ऑप्शन बी डिस्निया जो है वो लेफ्ट साइडेड हार्ट फेलियर का सिम्टम्स हैं। बी ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा। सो, ये मैंने लेफ्ट साइडेड के सिम्टम्स और राइट साइडेड के सिम्टम्स जो हैं वो उसकी टेबल दी हैं, तो आप उसे पोज करके थोड़ा देख लेना। Shortness of breath, crackles, tachypnoea, weight gain सारे लेफ्ट साइडेड हार्ट फेलियर के होते हैं। राइट साइडेड के जुगुलर when के बारे में पूछा जाता है और तो ये देख लेना। और असाइटिस भी होता है और पिटिंग एडिमा भी होता है, तो ये इन तीनों के बारे में तो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये अच्छे से टेबल जो है वो पॉज करके आप देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। So, digoxin and furosemide are ordered for a client who has congestive heart failure. So दोनों एक जो है वो डायूरेटिक हैं और जो डिजॉक्सिन होता है वो क्या करता है, फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जो मसल्स का होता है, कार्डियक मसल का, वो इंक्रीज करता है। सो, ये भी आपको डिजॉक्सिन का एक्शन पूछ सकता है। तो उसके लिए जो Nurse क्या एक्सपेक्ट करेगी कि डॉक्टर क्या ऑर्डर करेगा, तो उसके लिए ऑप्शन ए दिया है पोटेशियम, बी दिया है कैल्शियम, ऑप्शन सी दिया है एस्पिरिन और ऑप्शन डी दिया है वारफरिन। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो राइट हो जाएगा क्योंकि डिजॉक्सिन के पेशेंट को जो होता है वो हाइपोकैलेमिया होता है, तो ऑप्शन ए जो है वो टिक करना है। ये जो है वो कार्डियक एडवर्स इफेक्ट और नॉन कार्डियक एडवर्स इफेक्ट हैं डिजॉक्सिन के, आप देख लेना। जो नॉन कार्डियक होते हैं वो nausea, vomiting, anorexia, abdominal pain, visual disturbance होता है, होलो विजन होता है, रेड ग्रीन और येलो ग्रीन जो विजन है वो हो जाता है, पेशेंट को डिसओरिएंटेशन होता है। सो, ये सारी चीज़ें नॉन कार्डियक एडवर्स इफेक्ट है। और कार्डियक इफेक्ट में वेंट्रिकुलर अरिथमियाज हो सकते हैं, एट्रियोवेंट्रिकुलर ब्लॉक हो सकता है, साइनस ब्रेडिकार्डिया हो सकता है और एट्रियल अरिथमियाज हो सकते हैं। तो ये सारे एडवर्स इफेक्ट है डिजॉक्सिन के जो कि पूछे जा सकते हैं। एक तो ये वेट गेन वाला वेट जो है वो लॉस होता है क्योंकि एनोरेक्सिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे twelve. So twelfth question is the nurse is about to administer digoxin to a client and client say I feel I need to see the eye doctor. मतलब मेरे को आंखों के डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है, मेरे को जो है वो चीज़ें आज थोड़ी ग्रीन ग्रीन लग रही हैं, तो Nurse क्या करेगी। और उसका वाइटल्स जो है वो है one fifty by ninety four जो है वो ब्लड प्रेशर है, सिक्सटी बीट पर मिनट जो है वो ब्रेडिकार्डिया हो रहा है उसको, एंड रेस्पिरेशन है ट्वेंटी एट है। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट एक्शन क्या होगा? सो, देखते हैं ऑप्शन जो है वो।
सो, यहाँ पे ऑप्शन में ए है administer the medication and record the finding on the chart, मतलब नॉर्मल चार्टिंग है, नॉर्मल जो रीडिंग है इसे रिकॉर्ड करके चार्ट पे मेंशन कर दो और मेडिकेशन चालू कर दो। बी जो है withhold the digoxin and report the charge nurse. C है request an appointment to the ophthalmologist and D है reassure the client that he is having a normal reaction to his medication. So यहाँ पे जो है वो राइट आंसर जो होगा बी होगा, विथहोल्ड कर देना है मेडिसिन, क्योंकि इसका रीज़न ये है कि एक तो उसको ब्रेडिकार्डिया है, दूसरा ग्रीनिश कलर दिख रहा है, मतलब डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी हो रही है, ग्रीन येलो रेडिश कलर उसको अगर दिखता है तो डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी की वजह से हो रहा है, तो पोटेशियम वगैरह जो है वो करवाना है और ये जो होल्ड कर देना है मेडिसिन है वो, और अपनी जो चार्ज Nurse है उसको बताना है कि इसको डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी हो गई है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट चीज़ हम देखेंगे। सो गाइस ये जो है एक प्लांट है जहाँ से डिजॉक्सिन जो है वो ऑब्टेन किया जाता है, और इसका आपको इमेज वगैरह तो नहीं दे सकता, लेकिन फिर भी इसके बारे में पूछ सकता है कि ये जो डिजॉक्सिन है वो कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, तो उसका नाम इस परपरिस परपरा। सो ये जो है वो उससे ऑब्टेन किया जाता है, एक तरह का प्लांट है, तो आप देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, which assessment finding would most likely indicate that a client has thrombophlebitis in legs. Client patient को थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस है तो क्लिनिकल फाइंडिंग्स क्या मिलेगी? Option A diminished pedal pulse, option B colour changes in the extremities when elevated, option C red and shiny skin, option D coolness and pallor in the leg. So option C right हो जाएगा, red and shiny skin. So ये जो है वो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस के साइन का जो है वो फोटो लिया हुआ है, तो ऐसे रेड एंड शाइनी स्किन जो है वो मिलती है। अगर आपको इमेज भी दिखाता है तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, What would be include in teaching plan for an adult who has hypertension. मतलब हाइपरटेंसिव पेशेंट हैं उसके टीचिंग प्लान में आप क्या इंक्लूड करोगे? Option A reduce dietary calcium, avoid aero B avoid aerobic exercise, C reduce alcohol intake and D limit fluid intake. So यहाँ पे आपको इंक्लूड करना है, सी राइट आंसर हो जाएगा, रिड्यूस अल्कोहल इंटेक। सो उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है बहुत सारा अल्कोहल जो कंज्यूम करते हैं तो वो बॉडी में मैग्नीशियम लेवल जो है उसको कम कर देता है, और मैग्नीशियम लेवल कम होने से ये लीड करता है बीपी राइज करता है। सो, ये जो है वो बीपी राइज भी करवाता है, तो हाइपरटेंशन में नहीं देना है, और लीवर और हार्ट के डिसऑर्डर्स भी करवाता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, the nurse is caring for an elderly client who has congestive heart failure and is taking digoxin. The client should be monitored for which of the following sign of toxicity. तो एक एल्डरली पेशेंट है और डिजॉक्सिन ले रहा है तो उसके लिए कौन सा साइन जो है वो मॉनिटर करना है। Option A disorientation, option B weight gain, option C constipation, option D dyspnoea. So यहाँ पे जो चीज़ है वेट गेन, डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी में वेट गेन नहीं होता, वेट लॉस होता है, कॉन्स्टिपेशन नहीं होता, डायरिया होता है और डिस्निया भी नहीं होता है और कार्डियक अरिथमियाज आने के चांसेस हैं। सो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा क्योंकि ग्रीनिश येलोइश रेडिश कलर उसको दिख रहा है तो डिसओरिएंटेशन हो सकता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। An adult is admitted with venous thromboembolism. What treatment should the nurse expect during the acute stage? जो पेशेंट है उसको वी टी ई है, वेनस थ्रोम्बोएम्बोलिज्म है, तो उसको ट्रीटमेंट प्लान में क्या करेंगे एक्यूट स्टेज में? So option A application of an elastic stocking, B ambulation ambulation T D S, C passive range of motion exercise of leg and D use of ice packs to control pain. So यहाँ पे सारे ऑप्शन जो हैं वो गलत हैं, लेकिन आपको ऑप्शन ए जो है वो सही है क्योंकि इलास्टिक स्टॉकिंग्स जो हैं वो पेशेंट को वियर करवाने होते हैं, एम्बुलेशन वगैरह करवाते नहीं है क्योंकि पल्मोनरी एम्बोलिज्म होने के चांसेस हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। The nurse is observing a client who is learning to perform Buerger Allen exercise. The nurse know that the client is performing this exercise correctly when the client is observed doing what? So option A जो दिया हुआ है वो है alternate alternately dorsiflexing and plantar flexing the feet, the legs are elevated. Option uh, जो B है वो है massaging the legs beginning at the feet and moving toward the heart. C है alternatively walking short distance and resting with the legs elevated, and D है elevating the legs then dangling them and then lying flat for three minutes in each position. So ये जो डी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। बर्जर्स एक्सरसाइज जो है वो क्या है मैं आपको आगे बताता हूँ। तो सबसे पहले पेशेंट को इस तरह से लिटाना है, नीचे फुट सपोर्ट दे के, फिर हर जो स्टेप है वो थ्री मिनट्स तक उसमें रखना है। फर्स्ट स्टेप ये हो गई। सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, पेशेंट की चेयर साइड में रख के उसको बिठा देंगे, पाँव को लटका के, और पाँव में पंजों में एक्सरसाइज करवाएंगे। और फिर ये थ्री मिनट्स होने के बाद में उसको फिर सुपाइन पोजीशन में लिटा देंगे थ्री मिनट्स तक। तो ये जो होती है वो बर्जर्स एक्सरसाइज होती है। और ये बर्जर एक्सरसाइज है उसके लिए अगर टीच करना है पेशेंट को तो आप ये तीनों पोजीशंस है उसमें तीन तीन मिनट तक पेशेंट को रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, eighteen question, would what would be include in foot care for the client who has a peripheral vascular disease. जिसको पीवीडी है उसके लिए अपन आ, Foot care कैसे करवाएंगे? So A soaking the feet twenty minute before washing them, B walking barefoot, वो गलत हो जाएगा, C applying lotion between the toes and avoid crackles, and option D है avoiding exposure of leg and feet to the sun. So ये डी जो है वो राइट हो जाएगा। जो पीवीडी वाले होते हैं उनको सन एक्सपोजर नहीं करवाते लेग्स के। An older an older adult is scheduled for coronary arteriography during a cardiac catheterization. So which nursing intervention will be essential as she recovers from the diagnostic procedure of the hospital unit? So उसके लिए चार ऑप्शन दिए जाएंगे। ऑप्शन ए है encouraging frequent ambulation to prevent deep vein thrombosis, B limiting fluid intake to prevent fluid overload, C है limiting dietary fibers to prevent diarrhea, and D assessing the arterial puncture site when taking vital sign. So जो ऑप्शन डी है वो अपन को जो है वो करना है, उसका जो आर्टेरियल पंक्चर साइट है उसको असेस करना है जब जब वाइटल्स लेते हैं। So next question, an older adult is admitted to the hospital with symptoms of severe dyspnea, orthopnea, diaphoresis, bubbling respiration and cyanosis. He is he states that he is afraid, so something bad is about to happen. So मतलब वो डरा हुआ है, तो वह जो Nurse है वो कौन सी पोजीशन में रखेंगी, उसको डिस्निया हो रहा है, पसीना हो रहा है, तो ऑप्शन आपको मिलेंगे चार, A sitting upright, B head lower than feet, C supine and D prone. So आपको ये पोजीशन देनी है सिक्सटी टू नाइन्टी डिग्री की अपराइट पोजीशन, ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी वन क्वेश्चन जो है वो है an adult male has a high level of high density lipoprotein in portion to low density lipoprotein. What does this relate to his uh, risk of developing C A D? So option A है his risk for C A D is low, option B है there is no direct correlation of both H D L and um, L D H. So next हो जाएगा D, um, his risk will increase with age. So option A जो है वो राइट आंसर है, मतलब एच डी एल अगर एल डी एल से ज़्यादा है तो उसको रिस्क जो है सी ए डी की वो लो रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Ferrous sulphate is prescribed for an client, she returns to the clinic in two weeks. दो सप्ताह बाद में वो वापस आती है और वो which assessment finding nurse indicate by nurse indicate that she not been taking iron as ordered. वो मतलब जैसे प्रिस्क्राइब हुआ है वैसे आयरन नहीं ले रही है, तो Nurse कब ऐसे समझेगी कि वो नहीं ले रही है आयरन जैसे प्रिस्क्राइब हुआ है। ऑप्शन ए है client Cheeks are flushed, option B है clients client reports having more energy, C है the client complain of nausea and D है client stool are light brown. So option D है वो राइट हो जाएगा क्योंकि उसमें जो स्टूल का कलर होता है वो डार्क ब्राउन हो जाता है, लाइट ब्राउन है तो मतलब आयरन बराबर ले नहीं रही है। सो, यहाँ पे डी जो है उसको टिक करना है, वो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, a sizzling test has been ordered for a client suspected of having pernicious anaemia. What is the nurse primary responsibility in relation to this test? Option A, collect the blood sample. Option B, collect a twenty-four hour urine sample. C, assist the client to X-ray and option D, administer an enema. So यहाँ पे जो राइट आंसर है वो जो सिजलिंग टेस्ट है वो यूरिन से किया जाता है। ट्वेंटी फोर आवर का जो यूरिन है वो Nurse को कलेक्ट करना है। फर्स्ट ये भी पूछा जा सकता है कि मतलब कैसे करना है, तो आपको मैं बता देता हूँ। फर्स्ट जैसे कि eight to eight P M करना है, eight A M to eight P M, तो फर्स्ट एट ए एम वाला जो यूरिन है उसको डिस्कार्ड कर देंगे और फिर एट नेक्स्ट अगले दिन का एट ए एम का जो यूरिन है उधर तक काउंट करेंगे। सो फर्स्ट यूरिन है वो उसको डिस्कार्ड कर देना अगर कैलकुलेशन करने के लिए बोले तो। सो, ये आप क्लियरली ध्यान रखना कि जब ट्वेंटी फोर आवर्स में जो फर्स्ट आवर होता है उसका आपको डिस्कार्ड कर देना है क्योंकि वो पहले का यूरिन होता है। सो बी ऑप्शन यहाँ है उसको सही करना है, यूरिन का टेस्ट है और यूरिन कलेक्ट करना है। सो, ये मैं आपको बता रहा हूँ जो पर्निशियस एनीमिया का जो है उसमें बीफी रेड बीफी टंग हो जाती हैं, ये चेस्ट पेन भी हो सकता है, पेल स्किन होती है, टायर्डनेस लगता है और पुअर बैलेंस बैलेंस बिगड़ता रहता है। तो ये ये रेड बीफी टंग वाला जो है वो पूछा जा चुका है और पूछेगा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। A client who has been diagnosed as having pernicious anemia asks how long she will have to take shots. What the um, best answer uh, nurse should give? So option A, until uh, your blood counts returns. Option B, until better. C, for rest of your life. And option D जो है वो that varies uh, with each person, uh, ask your doctor. So option जो सी uh, है वो सही आंसर है, उसको बताना है कि uh, पूरी रेस्ट ऑफ लाइफ उसको जो है इंजेक्शंस लेने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Next question, a college student who is diagnosed as having infectious uh, mononucleosis ask how the disease is spread. The nurse response is based on the knowledge that the usual mode of transmission is option A skin, option B genital contact, option C contaminated water and option D intimate oral contact. So यहाँ पे जो सही आंसर है अगर आपको नहीं पता हो तो इसका सही आंसर जो है वो डी हो जाएगा, ओरल कांटेक्ट से होता है, ये सलाइवा से ट्रांसमिट होता है। इसका नाम दूसरा नाम जो है मोनो डिजीज़ है और उसे किसिंग डिजीज़ भी बोलते हैं, और ये कॉलेज स्टूडेंट्स में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। सो ये देखेंगे, इसको ग्लैंडुलर फीवर भी बोलते हैं और ये एपिस्टिन बार वायरस से जो है वो ट्रांसमिट होता है। सो गाइस, सारे जो क्वेश्चंस थे वो important थे, आप एक बार उसे अच्छे से देख लेना और आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको भी शेयर करना ताकि चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर मिले और मैं भी और अच्छे अच्छे वीडियो जो हैं वो बना सकूं। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much, all the best for your exams.